जी दोस्तों, examrace2 में आपका स्वागत है। आज हम लाए हैं मैथ का शानदार टॉपिक और आज का जो टॉपिक है Simple Interest. और आज का जो टॉपिक होगा हमारा कि जब दो समयों में मिश्र भिन्न अलग-अलग दिया हो, जब दो समय दिया हो और उनके मिश्र भिन्न क्या हो, अलग-अलग हो, तो इस पे हम लोग आज बात करेंगे। आइए क्वेश्चन से हम लोग इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन जो होगा, कोई धन साधारण ब्याज की दर पर, कोई धन साधारण ब्याज की दर पर, कोई धन साधारण ब्याज की दर पर तीन वर्ष में, तीन वर्ष में, तीन वर्ष में रुपए पाँच सौ पचहत्तर तथा, तथा पाँच वर्ष में, पाँच वर्ष में रुपए छः सौ पच्चीस हो जाता है, हो जाता है। ब्याज की दर ज्ञात कीजिए, हो जाता है। ब्याज की दर ज्ञात कीजिए, ब्याज, ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। चलिए भाई, पहला ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन दिया हुआ है भाई दस परसेंटेज, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है पाँच परसेंटेज, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है आठ परसेंटेज और सात परसेंटेज। चलिए देखिए भाई, कह रहा है कोई धन साधारण ब्याज की दर पर तीन वर्ष में पाँच सौ पचहत्तर रुपये हो जाता है और पाँच वर्ष में छः सौ पच्चीस रुपये हो जाता है, तो ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। ब्याज की दर क्या होता है भाई, कोई भी धन, किसी भी धन का एक वर्ष में जो ब्याज मिलता है वही तो ब्याज की दर के रूप में होता है। अर्थात पहले हम इसका मूलधन ज्ञात करेंगे। क्या ज्ञात करेंगे? मूलधन। तो देखिए तीन वर्ष में अर्थात ए थ्री अमाउंट, अमाउंट मूलधन, मूलधन मानते हैं पी है, मूलधन हमारा क्या है पी। अमाउंट तीन वर्ष में कितना हो जा रहा है पाँच सौ पचहत्तर, कितना हो जा रहा है पाँच सौ पचहत्तर। और अगले पाँच वर्ष में अर्थात पाँच वर्ष में जो मूल अमाउंट हो जा रहा है, क्या हो रहा है अमाउंट, अमाउंट हमारा कितना हो जा रहा है छः सौ पच्चीस।
तीन वर्ष में किसी भी धन का तीन वर्ष में जो अमाउंट है वो कितना है पाँच सौ पचहत्तर, और उसी धन का पाँच वर्ष में जो अमाउंट है छः सौ कितना हो जा रहा है पच्चीस। अर्थात अर्थात दो वर्ष का जो अंतर आ रहा है, टू इयर्स का जो ब्याज है, टू इयर्स का जो ब्याज है, इसी के बीच का अंतर ही तो होगा भाई। दो वर्ष का ब्याज इसमें जुड़ा होगा तभी तो ये अमाउंट आगे गया होगा पाँच वर्ष के लिए। तो देखिए दो वर्ष का जो ब्याज है 625 में से 575 घटाएंगे 50 आएगा। कितना आएगा भाई 50। अर्थात दो वर्ष में ब्याज कितना दिया पचास रुपए। तो एक वर्ष में कितना ब्याज होगा पच्चीस रुपए। एक वर्ष में ब्याज कितना हुआ भाई पच्चीस रुपए। अर्थात एक वर्ष में ब्याज पच्चीस रुपए है। तो यह तीन वर्ष बाद धन कितना हो जा रहा है पाँच सौ पचहत्तर। तीन वर्ष बाद पाँच सौ पचहत्तर हो रहा है, अर्थात इसमें तीन वर्ष का ब्याज भी है। इसमें कितना है तीन वर्ष का ब्याज भी है। तो ब्याज अगर एक वर्ष का पच्चीस, पच्चीस है तो तीन वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा, तीन वर्ष का ब्याज कितना होगा भाई पचहत्तर। अर्थात इसमें से अगर पचहत्तर घटा दें तो हमारा ब्याज मूलधन आ जाएगा कि नहीं भाई, हमारा मूलधन आ जाएगा। तो अर्थात जो हमारा ये मूलधन है, मूलधन से पाँच सौ पचहत्तर पे गया तीन वर्ष में, और तीन वर्ष पाँच वर्ष में छः सौ पच्चीस, अर्थात मूलधन हमारा कितना आ गया पाँच सौ। रेट क्या होता है भाई, रेट बराबर होता है एक वर्ष का ब्याज बटे मूलधन और गुणते सौ। एक वर्ष का ब्याज बटे मूलधन गुणते सौ, अर्थात एक वर्ष का ब्याज कितना है भाई पच्चीस रुपए। एक वर्ष का ब्याज पच्चीस रुपए, मूलधन कितना है भाई पाँच सौ रुपए, और इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड पाँच पच्चीस पच्चीस, अर्थात रेट हमारा कितना आ गया भाई पाँच परसेंटेज। अर्थात रेट हमारा कितना आ गया पाँच परसेंट। बोलिए भाई किसी को कोई दिक्कत? हमें लगता है आपको दिक्कत नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा भाई बी नंबर। ऑप्शन कौन हो गया बी नंबर। चलें आगे, चलिए किसी भी प्रकार का दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। चलिए आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आइए हमारा अगला क्वेश्चन होगा भाई, हमारा अगला क्वेश्चन है ब्याज की किस दर से, ब्याज की, ब्याज की किस दर से, ब्याज की किस दर से कोई धन, दर से कोई धन ब्याज की किस दर से कोई धन चार वर्ष चार वर्ष में चार वर्ष में रुपए, चार वर्ष में रुपए नौ सौ अट्ठाईस, चार वर्ष में रुपए नौ सौ अट्ठाईस तथा छः वर्ष में, तथा छः वर्ष में, छः वर्ष में रुपए रुपए नौ सौ बानवे, छः वर्ष में रुपए नौ सौ बानवे हो जाएगा हो जाएगा। ऑप्शन आपको दिया है भाई, ये ऑप्शन दिया हुआ है। ऑप्शन आपका है पाँच परसेंटेज, अगला ऑप्शन है भाई चार परसेंटेज, तीन परसेंटेज और अगला ऑप्शन है भाई छः परसेंटेज। चलिए भाई आइए देख लेते हैं हमारा क्या है। कह रहा है ब्याज की किस दर पे, दर पूछ रहा है, कोई धन चार वर्ष में नौ सौ अट्ठाईस रुपये हो जाता है। मान लिया हमारा धन मूलधन पी है, चार वर्ष में अर्थात ए फोर में अमाउंट कितना हो जा रहा है नौ सौ अट्ठाईस, कितना हो जा रहा है भाई नौ सौ अट्ठाईस। फिर कह रहा है छः वर्ष में, छः वर्ष में अर्थात छः वर्ष में जो अमाउंट हो जाएगा कितना दे रहा है नौ सौ बानवे, कितना दे रहा है नौ सौ बानवे। चार वर्ष और छः वर्ष अर्थात दो वर्ष का ब्याज, दो वर्ष का ब्याज अगर देखें हम, दो वर्ष का ब्याज कितना हो जा रहा है भाई, बारह में से आठ घटाएंगे चार, आठ में से दो घटाएंगे छः, अर्थात दो वर्ष का जो ब्याज है कितना आ रहा है चौंसठ। एक वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा, एक वर्ष का ब्याज कितना हो गया भाई बत्तीस, एक वर्ष का ब्याज कितना हो गया बत्तीस। अर्थात ये जो ए फोर है अर्थात चार वर्ष का ब्याज जो है, चार वर्ष का ब्याज अगर हम करें इसमें, चार वर्ष का ब्याज, एक वर्ष के बाद तीन सौ बत्तीस, एक वर्ष का ब्याज सॉरी एक वर्ष का ब्याज बत्तीस है तो चार वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा चार तीन बारह और चार दूनी आठ, एक सौ अट्ठाईस। कितना हो गया भाई एक सौ अट्ठाईस। अर्थात ये जो चार वर्ष के बाद अमाउंट है नौ सौ अट्ठाईस, इसमें एक सौ अट्ठाईस क्या है ब्याज के रूप में है, एक सौ अट्ठाईस क्या है ब्याज के रूप में है। एक सौ अट्ठाईस इसमें से माइनस करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा आठ सौ रुपये। अर्थात हमारा जो मूलधन है कितना है आठ सौ रुपये, मूलधन कितना है आठ सौ रुपये। एक वर्ष का ब्याज बत्तीस रुपये। रेट हमको पता है, रेट बराबर एक वर्ष का ब्याज बटे मूलधन गुणते सौ होता है। एक वर्ष का ब्याज कितना है भाई बत्तीस, एक वर्ष का ब्याज बत्तीस है, मूलधन हमारा सौ है और गुणते हंड्रेड, मूलधन हमारा आठ सौ गुणते हंड्रेड, तो देखिए आठ चौके बत्तीस, कितना आ गया भाई? चार परसेंट, कितना आ गया? चार परसेंटेज। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा भाई? बी। यहाँ तक भाई किसी को दिक्कत, यहाँ तक किसी को दिक्कत है भाई, यहाँ तक किसी को दिक्कत है नहीं। चलिए, और अभी तक वीडियो को अगर लाइक नहीं किया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब करिए, जल्दी करिए सब्सक्राइब भाई, इतना मेहनत से पढ़ा रहे हैं, सब्सक्राइब करिए, जल्दी करिए। चलिए आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन, हमारा अगला क्वेश्चन होगा कोई धन सात परसेंटेज, कोई धन सात परसेंटेज वार्षिक ब्याज की दर से सात परसेंटेज वार्षिक ब्याज की दर से, कोई धन सात परसेंटेज वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष में, वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष में, तीन वर्ष में रुपए, तीन वर्ष में रुपए बारह सौ दस हो जाता है, रुपए बारह सौ दस हो जाता है, हो जाता है। तो कितने वर्षों में, तो कितने वर्षों में, तो कितने वर्षों में रुपए तेरह सौ पचास हो जाएगा, हो जाएगा। चलिए भाई, पहला ऑप्शन दिया हुआ है आपका, पहला ऑप्शन दिया हुआ है चार वर्ष, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है पाँच वर्ष, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है भाई छः वर्ष और सात वर्ष। चलिए आइए देख लेते हैं भाई। कह रहा है कोई धन सात परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष में बारह सौ दस हो जाता है, तो कितने वर्षों में ये तेरह सौ पचास हो जाएगा? कितने वर्षों में तेरह सौ पचास हो जाएगा भाई? सात परसेंटेज, सात परसेंटेज का मतलब सौ रुपये में सात रुपये, सौ रुपये में सात रुपये कितने दिन वर्ष के लिए? एक वर्ष के लिए। सौ रुपये में सात रुपये एक वर्ष के लिए, कितने वर्ष के लिए? एक वर्ष के लिए। अगर हम कहें तीन वर्ष में कितना मिलेगा भाई?
तीन वर्ष में तो सात त्रिक इक्कीस रुपये। कितना मिलेगा? इक्कीस रुपये। अगर मूलधन को हम अगर मूलधन को हम हंड्रेड मानते हैं तो हमारा अमाउंट कितना हो जाएगा भाई? एक सौ इक्कीस रुपये। कितना हो जाएगा भाई? एक सौ इक्कीस रुपये। कितने वर्ष में? तीन वर्ष में। तीन वर्ष में हमारा सौ रुपये का अमाउंट हो जाएगा एक सौ इक्कीस रुपये। लेकिन हमको तीन वर्ष में अमाउंट कितना चाहिए? बारह सौ दस। तो बारह सौ दस लाने के लिए क्या करते हैं? दस से गुणा, तो यहाँ पे हो जाएगा बारह सौ दस। इधर भी दस से गुणा कर देते हैं तो क्या हो जाएगा भाई? एक हज़ार। अर्थात हमारा मूलधन कितना आ गया? एक हज़ार। अब देखिए कह रहा है अगला एक हज़ार का जो धन होगा कितने वर्षों में तेरह सौ पचास हो जाएगा? कितने वर्षों में तेरह सौ पचास? कितने वर्षों में तेरह सौ पचास ब्याज के रूप में एस I S I कितना आया है भाई हमारा? तीन सौ पचास। एक हज़ार पहले से था, तेरह सौ पचास हुआ। एस I कितना आया? तीन सौ पचास। एक वर्ष का एस I यहाँ से अगर देखेंगे, यहाँ से देखेंगे, यहाँ से, यहाँ से देखेंगे तो तीन वर्ष का जो एस I आया है, तीन वर्ष का जो एस I आया है एक सौ दो सौ दस, तो एक वर्ष का एस I कितना आएगा? एक वर्ष का एस I सत्तर। तो एस I तीन सौ पचास है, एक वर्ष के एस I से डिवाइड कर देते हैं तो कितना आ जाएगा भाई? पाँच। अर्थात पाँच वर्ष में, अर्थात पाँच वर्ष में हमारा एक हज़ार का जो धन है तेरह सौ पचास हो जाएगा। फिर से समझिए, फिर से समझिए, सात परसेंटेज, सात परसेंट का मतलब होता है सौ रुपये का सात रुपये। एक वर्ष में सौ रुपये का सात रुपये, तीन वर्ष में कितना हो जाएगा? सात तरीके इक्कीस, इक्कीस रुपये हो गया। अब यही अगर सौ रुपये का मूलधन है, अगर अमाउंट कहें तो कितना हो जाएगा तीन वर्ष में? एक सौ इक्कीस हो जाएगा। हमको तीन वर्ष में अमाउंट चाहिए बारह सौ दस, दस से गुणा कर दिए तो बारह सौ दस आया, बारह सौ दस इधर भी दस से गुणा किएगा एक हज़ार, अर्थात हमारा मूलधन कितना आ गया? एक हज़ार रुपये। बारह, एक हज़ार से बारह सौ दस में आया, कितना ब्याज मिला हमको तीन वर्ष में? तीन वर्ष में ब्याज दो सौ दस। एक वर्ष में ब्याज कितना मिलेगा? सत्तर। अगला कह रहा है एक वर्ष एक हज़ार तेरह सौ पचास कितने वर्ष में हो जाएगा? तो एक हज़ार से तेरह सौ पचास अर्थात कितना मिला हमको ब्याज के रूप में? तीन सौ पचास। कितना मिला? तीन सौ पचास। एक वर्ष में हमको सत्तर मिलता है तो तीन वर्ष कितने वर्ष में मिलेगा? सत्तर से डिवाइड करेंगे, कितना? पाँच वर्ष में। कितना मिलेगा भाई? पाँच वर्ष। आपका option number B, option number B हो गया भाई। किसी भी प्रकार का दिक्कत। चलिए आगे हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अगला है, अगला हमारा दिया हुआ है कोई धन, अगला है भाई कोई धन, कोई धन पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज, पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज, पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से, की दर से पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से छः वर्ष में, छः वर्ष में रुपए, छः वर्ष में रुपए उन्नीस सौ पचास हो जाता है, रुपए उन्नीस सौ पचास हो जाता है, रुपए उन्नीस सौ पचास हो जाता है। तो तो आठ वर्षों में, तो आठ वर्षों में, आठ वर्षों में कितने रुपए हो जाएगा, कितने रुपए हो जाएगा, कितने रुपए हो जाएगा, आठ वर्षों में कितने रुपए हो जाएगा। ऑप्शन है भाई आपका, आपका ऑप्शन दिया हुआ है। पहला है कितना है बाईस सौ रुपये, दूसरा है आपका इक्कीस सौ रुपये, तीसरा आपका है दो हज़ार रुपये भाई, चौथा है आपका तेईस सौ रुपये। चलिए आइए देख लेते हैं। कह रहा है कोई धन पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से छः वर्ष में उन्नीस सौ पचास हो जाता है, तो आठ वर्षों में कितना हो जाएगा। ध्यान दीजिए भाई, पाँच परसेंटेज का मतलब क्या होता है, सौ रुपये पे पाँच रुपये मिलेगा एक वर्ष में, एक वर्ष में सौ रुपये पे पाँच रुपये, हमको चाहिए छः वर्ष, तो सौ रुपये का छः वर्ष में कितना मिलेगा भाई, छः वर्ष में छः पंचे तीस, अर्थात कितना मिल गया, छः वर्ष में तीस रुपये ब्याज के रूप में मिलेगा। अगर हम इसको P मान लेते हैं, हंड्रेड को, हंड्रेड को P मान लेते हैं, अमाउंट हमारा कितना हो जाएगा एक सौ तीस, अमाउंट हमारा कितना हो जाएगा एक सौ तीस। अमाउंट हमको चाहिए भाई, अमाउंट हमको चाहिए उन्नीस सौ पचास, कितने वर्ष में, छः वर्ष में, तो ये छः वर्ष ही है। छः वर्ष में हमको अमाउंट कितना चाहिए उन्नीस सौ पचास, तो किससे गुणा कर दें, पंद्रह से गुणा कर देते हैं। तो इधर भी क्या करें, पंद्रह से गुणा कर देते हैं, तो पंद्रह ये आ गया। देखिए पंद्रह जीरो जीरो, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह का पंद्रह चार उन्नीस, ठीक है। तो देखिए पंद्रह सौ का हम हमको कितना हो गया, पंद्रह सौ का उन्नीस सौ पचास। तो देखिए छः वर्ष में, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए यहाँ पे छः वर्ष में ब्याज कितना हो गया हमारा, छः वर्ष में ब्याज हो गया हमारा चार सौ पचास। तो एक वर्ष में कितना हो जाएगा, एक वर्ष में देखिए पचहत्तर रुपये, कितना हो गया, पचहत्तर रुपये। एक वर्ष में ब्याज हमको पचहत्तर रुपये मिल रहा है। तो फिर कह रहा है आठ वर्ष में, एक वर्ष में हमको कितना मिल रहा है भाई, पचहत्तर रुपये। तो आठ वर्ष में ब्याज हमको कितना मिलेगा, आठ पंचे चालीस, आठ सत्ते छप्पन साठ, कितना मिलेगा भाई, छः सौ। पंद्रह सौ हमारा मूलधन है, छः सौ ब्याज के रूप में मिलेगा, तो हमारा अमाउंट कितना हो जाएगा, इक्कीस सौ। कितना हो जाएगा भाई, इक्कीस सौ। ऑप्शन आपका हो जाएगा बी नंबर, ऑप्शन आपका हो गया बी नंबर। बोलिए भाई, किसी भी प्रकार का दिक्कत हो तो बताइए। चलिए, किसी भी प्रकार का दिक्कत हो तो बताइए। और अगर वीडियो को अभी लाइक नहीं किए तो लाइक जरूर कर लीजिएगा, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा फिर, ठीक है। और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, फ्री का ना देखा करिए भाई, मेहनत करते हैं, मेहनत का फल आप लोग लीजिए, लेकिन हमको भी कुछ दीजिए, ठीक है। चलिए फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।